हेलो स्टूडेंट, आज फिर मैं ये व्यंजन संधि कराने जा रही हूँ, इसका दूसरा पार्ट। पहले हम लोग करा चुके हैं स्वर संधि, ठीक है। आज व्यंजन संधि कराएंगे, बट इसको स्टार्ट करने से पहले आप लोग छोटा सा एक वीडियो क्लिप देख लीजिएगा, ठीक है। उसको देखिए, फिर उसके बाद समझने के बाद मैं बताऊंगी।
व्यंजन संधि। किसी व्यंजन का किसी व्यंजन या स्वर से मेल होने पर व्यंजन में जो परिवर्तन होता है उसे व्यंजन संधि कहते हैं। व्यंजन संधि के नियम। एक, वर्ग के पहले वर्ण क, च, ट, त, प का तीसरे वर्ण ग, ज, ड, द, ब में परिवर्तन। दिक् जमा दर्शन बराबर दिग्दर्शन, दिक् जमा अंत बराबर दिगंत, भगवत जमा गीता बराबर भगवत गीता, तत् जमा अनुसार बराबर तदनुसार, वाक जमा ईश बराबर वागीश, अच जमा अंत बराबर अजंत, सत जमा गति बराबर सदगति, तत् जमा भव बराबर तद्भव। दो, वर्ग के पहले वर्ण का पांचवें वर्ण में परिवर्तन। अगर वर्ग के पहले वर्ण क, च, ट, त, प के पश्चात न अथवा म आए तो प्रथम वर्ण पांचवें में बदल जाता है। जैसे क का ड़, च क न्य, ट क ण, त क न और प का म हो जाता है। निम्नलिखित उदाहरण इस तरह हैं। उत जमा नयन बराबर उन्नयन, चित जमा मय बराबर चिन्मय, तत् जमा मय बराबर तन्मय, दिक् जमा नाग बराबर दिर्नाग, उत जमा नायक बराबर उन्नायक, सत जमा मति बराबर सन्मति, सत जमा नारी बराबर सन्नारी, उत जमा नति बराबर उन्नति, वाक जमा मय बराबर वाडम्य। त संबंधी विशेष नियम। एक, यदि त व्यंजन के साथ च छ आता है तो त का परिवर्तन च में हो जाता है। इसी प्रकार त के पश्चात ज झ हो तो ज हो जाता है तथा त के पश्चात ल होने पर ल हो जाता है। जैसे उत जमा ज्वल बराबर उज्ज्वल, जगत जमा जननी बराबर जगजननी, तत् जमा लीन बराबर तल्लीन, सत जमा जन बराबर सज्जन, सत जमा चरित्र बराबर सच्चरित्र, उत जमा लास बराबर उल्लास। दो, यदि त के बाद ह व्यंजन आए तो त का द तथा ह का ध हो जाता है। जैसे उत जमा हार बराबर उद्धार, पत जमा हति बराबर पद्धति, उत जमा हत बराबर उद्धत, उत जमा हरण बराबर उद्धरण। तीन, यदि त के पश्चात श आए तो त का च और श का छ हो जाता है। जैसे उत जमा शिष्ट बराबर उच्चिष्ठ, तत् जमा शिव बराबर तच्छिव, उत जमा श्वास बराबर उच्छ्वास, सत जमा शास्त्र बराबर सच्छास्त्र। छ संबंधी नियम। यदि किसी स्वर के पश्चात छ आ जाए तो छ से पहले च वर्ण जुड़ जाता है, जैसे वृक्ष जमा छाया बराबर वृक्षाया, जगत जमा छाया बराबर जगत छाया, परि जमा छेद बराबर परिच्छेद, स्व जमा छंद बराबर स्वच्छंद, अनु जमा छेद बराबर अनुच्छेद, संधि जमा छेद बराबर संधिच्छेद। म संबंधी नियम। यदि म के पश्चात क से म तक कोई व्यंजन आए तो म उस व्यंजन वर्ग के पाँचवें वर्ण में बदल जाता है, अर्थात क का ड़, च का न्या, ट का ण, त का न और प का म हो जाता है, जैसे किम जमा कर बराबर किंकर यानी किंडकर, सम जमा तोष बराबर संतोष यानी संतोष, सम जमा जीवन बराबर संजीवन, सम जमा भाषण बराबर संभाषण, सम जमा ध्या बराबर संध्या, सम जमा गति बराबर संगति, सम जमा बोधन बराबर संबोधन, सम जमा भव बराबर संभव। शब्द के अंत में अनुस्वार सदैव म का ही रूप लेता है। अन्य नियम। एक, म के बाद य, र, ल, व, श, श, स, ह आने पर माँ का रूपांतरण अनुस्वार में हो जाता है, जैसे सम जमा योग बराबर संयोग, सम जमा शय बराबर संशय, सम जमा स्मरण बराबर संस्मरण, सम जमा रक्षण बराबर संरक्षण। दो, म के बाद म आने पर द्वित्व आधा म म का प्रयोग किया जाता है, वहाँ अनुस्वार नहीं आता, जैसे सम जमा मोहन बराबर सम्मोहन, सम जमा मति बराबर सम्मति। न क ण, ऋषि र श से न का ण हो जाता है, परंतु यदि उसके पश्चात च वर्ग, ट वर्ग, त वर्ग तथा श और स आ जाए तो न का ण नहीं होता, जैसे हर जमा न बराबर हरण, परि जमा नाम बराबर परिणाम, भूष जमा अन बराबर भूषण, शोष जमा अन बराबर शोषण। विशेष अर्जुन, दुर्जन, दर्शन, रजत, अर्चना, पर्यटन इत्यादि इसके अपवाद हैं, क्योंकि इन शब्दों में क्रमशः श, ज, त, च और ट के आने के कारण न का ण नहीं हुआ। स का श, स से पूर्व अ आ से भिन्न स्वर हो तो स का श हो जाता है, जैसे अभि जमा सेक बराबर अभिषेक, वि जमा सम बराबर विषम।
विशेष, वि जमा स्मरण बराबर विस्मरण, अनु जमा स्वार बराबर अनुस्वार, अनु जमा सरण बराबर अनुसरण इसके अपवाद हैं। तीन, विसर्ग संधि। विसर्ग के बाद स्वर या व्यंजन के आने पर विसर्ग में होने वाले परिवर्तन को विसर्ग संधि कहते हैं। जैसे मनः जमा अनुकूल बराबर मनोनुकूल। विसर्ग संधि के कुछ नियम। एक, विसर्ग का ओ में परिवर्तन। यदि विसर्ग के पहले अ हो और बाद में अ हो या किसी वर्ग के तीसरे, चौथे, पांचवें अथवा य, र, ल, व, ह में से कोई वर्ण हो तो विसर्ग का ओ हो जाता है। जैसे विसर्ग जमा ग बराबर ओ, तमः जमा गुण बराबर तमोगुण, विसर्ग जमा व बराबर ओ, तपः जमा बल बराबर तपोबल, विसर्ग जमा र बराबर ओ, मनः जमा रथ बराबर मनोरथ, विसर्ग जमा व बराबर ओ, मनः जमा व्यथा बराबर मनोव्यथा, विसर्ग जमा ह बराबर ओ, मनः जमा हर बराबर मनोहर, विसर्ग जमा द बराबर ओ, यशः जमा दा बराबर यशोदा, विसर्ग जमा भ बराबर ओ, तपः जमा भूमि बराबर तपोभूमि, विसर्ग जमा घ बराबर ओ, पयः जमा धर बराबर पयोधर, विसर्ग जमा ज बराबर ओ, सरः जमा ज बराबर सरोज, विसर्ग जमा न बराबर ओ, मनः जमा नीत बराबर मनोनीत, विसर्ग जमा ल बराबर ओ, तपः जमा लाभ बराबर तपोलाभ। दो, विसर्ग का र में परिवर्तन। यदि विसर्ग के पहले अ, आ को छोड़कर कोई अन्य स्वर हो और विसर्ग का मेल किसी वर्ग के तीसरे, चौथे और पांचवें वर्ण से हो अथवा य, ल, व, ह में से कोई वर्ण हो तो विसर्ग का र हो जाता है। जैसे विसर्ग जमा अ बराबर र, निः जमा अर्थक बराबर निरर्थक, विसर्ग जमा आ बराबर रा, निः जमा आशा बराबर निराशा, विसर्ग जमा उ बराबर रु, निः जमा उत्तर बराबर निरुत्तर, विसर्ग जमा ज बराबर रज, निः जमा जन बराबर निर्जन, विसर्ग जमा ई बराबर री, निः जमा ईश्वर बराबर निरीश्वर, विसर्ग जमा वा बराबर वरा, आशी जमा वाद बराबर आशीर्वाद, विसर्ग जमा भा बराबर भरा, दुह जमा भाग्य बराबर दुर्भाग्य। तीन, विसर्ग का श में परिवर्तन। यदि विसर्ग के पहले कोई स्वर हो और बाद में च, छ, श हो तो विसर्ग का श हो जाता है, जैसे विसर्ग जमा च बराबर श, निहि जमा चय बराबर निश्चय। विसर्ग जमा छ बराबर श, निहि जमा छल बराबर निश्चल। विसर्ग जमा श बराबर श, निहि जमा शस्त्र बराबर निशस्त्र। विसर्ग जमा शा बराबर श, दुह जमा शासन बराबर दुशासन। चार, विसर्ग का स में परिवर्तन। यदि विसर्ग के बाद त, थ, प, स हो तो विसर्ग का स हो जाता है, जैसे विसर्ग जमा त बराबर स, नमः जमा ते बराबर नमस्ते। विसर्ग जमा थ बराबर स, अंतः जमा थल बराबर अंतस्थल। विसर्ग जमा स बराबर स, निः जमा सहाय बराबर निस्सहाय। पाँच, विसर्ग का श में परिवर्तन। यदि विसर्ग के पहले इ, उ हो और बाद में क, ख, ट, ठ, प, फ हो तो विसर्ग का श हो जाता है, जैसे विसर्ग जमा क बराबर श, निः जमा कलंक बराबर निष्कलंक। विसर्ग जमा फ बराबर श, निः जमा फल बराबर निष्फल। विसर्ग जमा प बराबर श, दुह जमा प्रभाव बराबर दुष्प्रभाव। विसर्ग जमा ट बराबर श, धनुः जमा टंकार बराबर धनुष टंकार। छः, विसर्ग का लोप होना। एक, यदि विसर्ग के बाद र आए तो वहाँ विसर्ग का लोप हो जाता है और विसर्ग का पहला स्वर दीर्घ हो जाता है, जैसे निह जमा रोग बराबर निरोग, निह जमा रज बराबर नीरज, निह जमा रस बराबर नीरस, निह जमा रव बराबर नीरव। दो, यदि विसर्ग के पहले अ आ हो और विसर्ग के बाद कोई भिन्न स्वर हो तो विसर्ग का लोप हो जाता है, जैसे अतः जमा एव बराबर अतएव, ततः जमा एव बराबर ततएव। सात, विसर्ग का नहीं बदलना। यदि विसर्ग से पहले अ हो और विसर्ग का मेल क, ख, प, फ से हो तो विसर्ग नहीं बदलता, जैसे अंतः जमा करण बराबर अंतःकरण, प्रातः जमा काल बराबर प्रातः काल, अधः जमा पतन बराबर अधः पतन, पयः जमा पान बराबर पयः पान। आओ पाठ दोहराएँ। संधि शब्द का अर्थ जोड़, मेल, समझौता। दो शब्द या शब्दांश जब परस्पर मिलते हैं तो उनके मिलने से स्वर तथा व्यंजन में जो परिवर्तन आता है उसे संधि कहते हैं। संधि के भेद स्वर संधि, व्यंजन संधि और विसर्ग संधि। स्वर संधि के भेद दीर्घ संधि, गुण संधि, वृद्धि संधि, यण संधि, अयादि संधि।
व्यंजन संधि। किसी व्यंजन का किसी व्यंजन या स्वर से मेल होने पर व्यंजन में जो परिवर्तन होता है उसे व्यंजन संधि कहते हैं। विसर्ग संधि। विसर्ग के बाद स्वर या व्यंजन के आने पर विसर्ग में होने वाले परिवर्तन को विसर्ग संधि कहते हैं।
तो आज जो मैं बताने जा रही हूँ वो है व्यंजन संधि। व्यंजन संधि यानी व्यंजन का मतलब होता है कॉन्सोनेंट, ठीक है। इसे कहते हैं किसी व्यंजन का किसी व्यंजन या स्वर से मेल होने पर व्यंजन में जो परिवर्तन हो परिवर्तन होता है उसे व्यंजन संधि कहते हैं। यानी किसी व्यंजन का किसी व्यंजन का व्यंजन से, इन व्यंजनों से जब दोनों का संपर्क होता है या मिलता है, मेल होता है, जोड़ होता है, उसे हम स्वर स्वर और व्यंजन के मेल से उसे हम व्यंजन संधि कहते हैं। एग्जाम्पल अगर हम ले तो ये सारा आधा कॉन्सोनेंट है, आधा व्यंजन है। आधा क, आधा च, आधा ट, त, पा, ये सारे हाफ है, मतलब आधा। इसमें कोई वॉवेल का साउंड नहीं आ रहा है, अ का साउंड नहीं होगा because ये आधा है, ठीक है। इस वजह से जब ये कॉन्सोनेंट एक दूसरे से मिलते हैं, स्वरों से मिलते हैं या व्यंजन से मिलते हैं, तो ये दूसरा रूप लेता है, यानी कि परिवर्तन आता है। एग्जाम्पल अगर हम लें तो तद्भव, ये तद्भव को अगर हम संधि विच्छेद करें यानी कि तोड़ देंगे अगर, तो ये इस तरीके से आएगा, यानी कि तत् या भव। तद्भव यानी त, त आधा ता, त प्लस भव। इस ता में अगर हम देखें, ये ता अगर आता है, इस ता को गा में चेंज होगा, ठीक है, गा में चेंज होगा। तो जब हम इसे जोड़ेंगे तो कैसे आएगा, ये ता की जगह गा, दा में चेंज होगा, तद्भव आ जाएगा, तद्भव, ठीक है, तद्भव नहीं होगा, तद्भव हो जाएगा। सेकेंड एग्जाम्पल अगर हम देखें का का, इस का का, इस का को अगर हम कोई भी व्यंजन मतलब जुड़ता है दूसरे व्यंजन के साथ तो ये चेंज हो जाएगा, का का चेंज होगा किसमें, गा में, ठीक है, और अंग हमारा सेम रहेगा, बट सॉरी वॉवल अंग को या कॉन्सोनेंट अंग को हम किसमें चेंज करेंगे, मात्रा में चेंज करेंगे। तो दिग यानी दिग का को हम गा में चेंज करेंगे, अंग को हम अनुसार मात्रा में चेंज करेंगे, तो क्या हो जाएगा, दी ग, दिंगत, ठीक है, दिंगत आ जाएगा, ये हो जाएगा। तो ये हमारा क्या हो गया, व्यंजन का किसी व्यंजन या स्वर से जब मेल हो जाता है, जोड़ हो जाता है, तो वो व्यंजन संधि कहलाता है। तो इस बुक में बहुत सारे चेंज नियम हैं, रूल्स हैं। जब किसी का जैसे ता में अगर ता से संबंधित अगर कोई भी चेंजेस आता है तो वो किस में चेंज हो जाता है, गा में चेंज होता है, जा में चेंज होता है, चा में चेंज होता है, ठीक है।
ट, छ, ता जो है चा में चेंज हो जाता है, ज में, झ में, ये सारे चेंजेस आते हैं। फिर छा में बदलाव आता है, छा में भी परिवर्तन आता है, यानी कि जैसे कि अगर है जगत छाया तो जग छाया, जग छाया आ जाता है, च लग जाता है। फिर आएगा अनुच्छेद, यानी अनुच्छेद में भी क्या हो जाएगा, छा की जगह उसके आगे आधा चा लग जाएगा। फिर है माँ संबंधी नियम। माँ में भी क्या होता है, क या माँ अगर आता है तो उसमें भी सम, सम की जगह क्या हो जाएगा, न लग जाएगा, माँ का न में परिवर्तन हो जाएगा। जैसे एग्जाम्पल है, हम एग्जाम्पल लेंगे, माँ का कैसे चेंजेस होगा, ये सम प्लस तोष, यानी कि माँ को न में चेंज करना, ठीक है। अब ये सम को हम न में चेंज करेंगे या ना में आ जाएगा तो कैसे होगा, बिंदी संतोष, ठीक है। माँ चेंज होकर न में आएगा, संतोष, ओके। तो ये माँ संबंधी नियम है, माँ को चेंज करके, जैसे अब हम आएंगे किंकर में अगर आ जाएंगे तो किंकर नहीं लिख के ना में अनुस्वार में आ जाएगा, ये भी किंकर क्या होता है, म संबंधी नियम होता है। फिर आता है अन्य नियम, यानी कि म, य, र, ल, व, श, श, स, ह आने पर हम उसको माँ में चेंज कर देते हैं। जैसे कि एग्जाम्पल है सम प्लस योग, यानी कि संयोग, संस्मरण यानी कि सम प्लस स्मरण, संस्मरण, ठीक है। फिर है सम्मति, सम प्लस मति, सम्मति, ये सारे किसमें, माँ में, माँ के रूपांतरण में अनुस्वार के रूप में आ जाते हैं, यानी कि न बन के आते हैं। फिर है ना का ण, ठीक है, ना का ण में चेंजेस, यानी कि जैसे कि एग्जाम्पल है यहाँ पर एक और, वो है न का ण में चेंज होना, इस लेटर को, इस व्यंजन का इस व्यंजन में चेंज होना, कैसे, हर प्लस ना, ठीक है, हर प्लस ना इक्वल टू, अब कैसे ना को कैसे चेंज हो जाएगा, ये ना हमारा किस में चेंज हो जाएगा, ना, यानी कि हरन, ठीक है, इसमें यानी कि ना का न में चेंज हो जाना। अब भूष प्लस अन, भूष प्लस अन, ठीक है, श यानी कि कॉन्सोनेंट है, ये कॉन्सोनेंट है तो ऑलरेडी कॉन्सोनेंट में स्वर अ लगा हुआ होता है, तो हम इस आ को यूज नहीं करेंगे, ठीक है, because यहाँ शा में आ है ही, तो इक्वल टू क्या आ जाएगा, बराबर भू श, श में अ है ऑलरेडी, ये आ जाएगा, और अन, सॉरी यहाँ पर हमने भूषण में अन होना चाहिए, यहाँ पे सॉरी ये न जो है, न को चेंज हो जाएगा ण में, भूषण, ठीक है, भूषण आ जाएगा। शोषण यानी कि शोष प्लस अन, है ना, अ शोष, शोष प्लस अन, ठीक है। अब इक्वल टू क्या आएगा, शोष, है ना, ये आ इस कॉन्सोनेंट में ऑलरेडी इस कॉन्सोनेंट में आ का स्वर निकलता है, इसलिए हम इसको नहीं लेंगे, हटा देंगे, और ये ना चेंज हो जाएगा ण में, शोषण, ठीक है, शोषण, है ना, अब्यूज करना शोषण मतलब होता है ना, तो शोषण ये चेंज हो जाएगा। तो ये ना का णा में ये होता है। फिर सा का शा में, दूसरा आता है सा का शा में चेंज हो जाना, जैसे कि शा को, सा को श में कैसे चेंज करना है, सा अभी प्लस सेक, यानी कि सा को, सा का किसमें चेंज हो जाना, श में, ठीक है, सा का शा में, यानी कि अभी प्लस सेक, है ना, अभी प्लस सेक कैसे चेंज हो जाएगा, अभी हमारा वैसे ही रहेगा, अभी वैसे ही रहेगा। ये आ, से है ना, इसको हम किसमें चेंज करेंगे, श में चेंज करेंगे। सॉरी ये हमारा षटकोण वाला श है, इसको हम किसमें चेंज करेंगे, इस शा में चेंज करेंगे सा को। तो ये श एक ही मात्रा का अभी शेक हो जाएगा, ठीक है। वी प्लस शम, वी प्लस सम क्या होगा, इक्वल टू वी, ये श आ जाएगा षटकोण वाला, श विषम, विषम मतलब ऑड, ठीक है, विषम। तो ये हमारा दूसरा नियम और नियम है, सा को शा में चेंज करना, न को ड़ा में चेंज करना, अन्य हम माँ को करना, फिर उसके बाद म को हमारा अनुस्वार में चेंज करना, ये सारे व्यंजन का एक उदाहरण है, ठीक है। फिर हम जाते हैं विसर्ग संधि। विसर्ग संधि क्या है, हम लोग छोटी क्लास से जब हिंदी हम पढ़ते हैं, क्लास वन से हम लोग हिंदी पढ़ते आ रहे हैं ना, मात्रा पढ़ते आ रहे हैं, तो मात्रा में हमारा क्या आता है, हम लोग छोटे में क्या बोलते हैं, ये ये सिंबल आता है, हम लोग बोलते हैं अह की मात्रा ना। लेकिन हम जब बड़ी क्लास में जाते हैं तो इस सिंबल को हम लोग क्या कहते हैं, विसर्ग, ठीक है।
क्या कहते हैं? विसर्ग। ठीक है, अब इस विसर्ग के भी, विसर्ग संधि के भी कुछ नियम हैं और डेफिनेशन है। विसर्ग संधि किसे कहते हैं? विसर्ग के बाद स्वर या व्यंजन के आने पर विसर्ग में होने वाले परिवर्तन को विसर्ग संधि कहते हैं। यानी विसर्ग के बाद, इस विसर्ग यानी इस विसर्ग के बाद आने वाला कोई भी वॉवेल या कॉन्सोनेंट यानी कि स्वर और व्यंजन अगर आता है तो विसर्ग में क्या आते हैं? चेंजेस आ जाते हैं, परिवर्तन आ जाते हैं, वही विसर्ग संधि होती है। ठीक है, विसर्ग संधि के भी कुछ नियम हैं। तो ओ में परिवर्तन, जैसे फर्स्ट ओ अगर मात्रा आती है तो उसमें कैसे परिवर्तन होता है ना, तो यहाँ पर अगर आ अ अगर आए, तीसरे चौथे पांचवा आठवां य र ल व ह में से कोई भी वर्ण हो तो विसर्ग का ओ हो जाता है। मतलब यदि विसर्ग के पहले, ये सिंबल के पहले अगर आ हो और बाद में आ हो, या किसी के वर्ग में तीसरे चौथे पांचवें में भी क्या होता है, य र ल व ह, लास्ट लाइन होती है ना य र ल व ह कॉन्सोनेंट में, अगर इसमें से कोई भी लेटर अगर आता है तो किस में चेंज होता है, ओ में चेंज हो जाता है। जैसे जैसे एग्जाम्पल है, अगर मैं लगाऊं, ये है विसर्ग, ठीक है, प्लस रा, य र ल व मैंने बोला ना, य र ल व, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, विसर्ग प्लस रा अगर आए तो क्या हो जाएगा, ओ हो जाएगा। ठीक है, कैसे कैसे अगर हम लगाएं, सपोज मन, मन तो वर्ड है, मन में आ गया हमारा विसर्ग आ गया, विसर्ग आने के बाद प्लस रथ। अब हम कैसे इसको जज करेंगे, ये कैसे पता लगाएंगे कि ये विसर्ग और रा कैसे आया ना। विसर्ग यहाँ पे लास्ट में विसर्ग आ रहा है, प्लस इस वर्ड का पहले क्या आ रहा है, रा आ रहा है, ये हो गया ना दोनों, अगर हम देखें तो ये दोनों हो गए, ये चीज़ आ गई विसर्ग प्लस रा, तो ये दोनों हमारे किस में चेंज हो जाएंगे, ओ में चेंज हो जाएंगे। अंडरस्टैंड, ओ में चेंज हो जाएंगे, तो ये क्या बन जाएगा, क्या वर्ड बनेगा, विसर्ग की जगह हम क्या यूज करेंगे, ओ। इस मतलब वॉवेल को हम मात्रा में चेंज करेंगे। ठीक है, ये मात्रा में चेंज हो गया मनोरथ। ठीक है, ये पूरा चेंज हो गया, इस विसर्ग को हमने ओ में चेंज हो गया, अगर ये दोनों आए तो मनोरथ हो गया। ठीक है, फिर एक और एग्जाम्पल अगर मैं बताऊं तो फिर से आएगा एक विसर्ग प्लस ज, ज अगर हम लगाएं कैसे, सर प्लस सर विसर्ग प्लस ज, य र ल व, हम लोग ने य र ल व ह करा, लेकिन यहाँ पर क्या आ रहा है, ज आ रहा है, ज, ठीक है, बट विसर्ग आ रहा है यहाँ पर। तो विसर्ग प्लस अगर ज आ रहा है तब भी हम क्या करेंगे, यहाँ पर ओ की मात्रा लगाएंगे। ये अगर विसर्ग के संग कॉन्सोनेंट अगर आ रहा है जा, फिर भी हम ओ करेंगे तो ये हमारा क्या बन जाएगा, विसर्ग को हम अगर ओ में चेंज करेंगे तो बन गया सरोज, ठीक है, सरोज। तो ये बहुत इजी है, विसर्ग में कोई भी कॉन्सोनेंट अगर आता है तो हम उसे स्पेशली य र ल व ह अगर आता है तो हम उसे ओ में चेंज करेंगे, ठीक है। फिर आता है रा में परिवर्तन। रा में भी परिवर्तन आएगा, जैसे यदि विसर्ग के पहले अ आ को छोड़कर कोई अन्य स्वर हो जिसमें तीसरे चौथे पांचवें वर्ण से य र ल व ह में कोई वर्ण हो तो वहाँ पर रा लग जाता है। जैसे कि कैसे कैसे लगता है, एक एक एग्जाम्पल मैं देते जाऊंगी क्योंकि बहुत बड़ा लेसन है, ठीक है, तुम लोग खुद बुक में देख लेना। ये विसर्ग है प्लस आ आ गया, ठीक है, आ आ गया, कैसे आ गया आ, हम लोग देखेंगे। नी विसर्ग प्लस अर्थक, तो ये ये चीज़ आई हमारी, विसर्ग प्लस अ यानी विसर्ग प्लस अर्थ, तो ये किस में चेंज हो जाएगा, रा में चेंज हो जाएगा, ठीक है, रा में चेंज हो जाएगा। कैसे होगा, नी, नी तो हमारा गया, विसर्ग को हटाकर रा में चेंज करना है, निर, निर हो गया, आ नहीं लगाएंगे because इसमें आ साउंड आ रहा है, निरर्थक, ठीक है, ये रा में चेंज हो गया। बहुत इजी है ऐसे भी, बस नियम को जानना है हमको कैसे करना है, ठीक है। अगर रा में आता है, फिर आता है शा में परिवर्तन। शा में कैसे आएगा, शा में दूसरा आएगा, दूसरा नियम है शा में चेंजेस होना, यानी कि अगर विस ये है प्लस चा आया कॉन्सोनेंट, तो चा की जगह हम क्या करेंगे, उसमें क्या लगा देंगे, श आ जाएगा, ठीक है। ये विसर्ग कैसे, एग्जाम्पल नी विसर्ग च, ये चे आ गया ना, ये विसर्ग और चा, ये आ गया। तो हम चा की जगह शा लगाएंगे, कि नी श आधा शा, कभी भी हम यू बिकॉज हाफ है ना ये, तो आधा शा लेंगे और च, निश्चय, ये हो गया एग्जाम्पल, यानी कि शा में चेंज होना, विसर्ग का शा में चेंज होना। फिर विसर्ग का सा में चेंज होना, विसर्ग का शा षटकोण वाला शा में चेंज होना, विसर्ग का लोप होना, लोप मतलब हट जाना, बिल्कुल गायब हो जाना। कैसे गायब हो जाना, अब हम बताएंगे कैसे लोप हो जाना, गायब कैसे हो जाता है। ये है निरोग, विसर्ग का नी, नी प्लस रोग, ठीक है। अब इसका लोप हो जाना यानी कि छोटी ई की मात्रा को बड़ी ई की मात्रा में चेंज अगर हो जाएगा, विसर्ग का गायब हो जाना, लोप हो जाना, नी रोग, ये कहलाएगा। ये होता है लोप होना, गायब होना। ये भी एग्जाम्पल है, तुम लोग खुद अपनी बुक में सारे एग्जाम्पल अच्छी तरीके से पढ़ना। फिर विसर्ग का नहीं बदलना, यानी कहीं कहीं पर हम विसर्ग बिल्कुल नहीं बदलते, बिल्कुल जैसा है वैसे ही रहता है। फॉर एग्जाम्पल कैसा रहता है, प्रातः काल, प्रातः, प्रातः प्लस काल, ठीक है, इसको हम चेंज ही नहीं करेंगे, बिल्कुल जैसा है वैसे ही रहेगा। तो हम कैसे लगाएंगे जोड़ के, प्रातः प्लस काल, कोई बदलाव नहीं हुआ इसमें। ये एक और नियम है जिसमें विसर्ग का नहीं बदलता, स्पेशली क ख प फ जब आता है तब नहीं बदलता, ठीक है। तो ये आज का हम लोग का हो गया व्यंजन संधि और विसर्ग संधि। ये दोनों संधि के नियम हैं जो तुम लोग खुद अपनी बुक में पढ़ोगे। सारे एग्जाम्पल इसमें दिए हुए हैं, एक एक एग्जाम्पल तुम लोग खुद पढ़ना, नियम पढ़ना उसके कैसे हैं, तो सारा एक के बाद एक एग्जाम्पल समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही, और वीडियो क्लिप अपना अच्छे से देखकर पढ़ना, सीखना, ओके। एक एक मतलब संधि को किस तरीके से की गई है, ठीक है। आज के लिए फिर इतना ही। Thank you all of you.
Stay home. Stay safe.
Do it for self.
Do it for your family. Do it for India.
Let's break the chain of COVID-19.
हम होंगे कामयाब। जय हिंद। हम होंगे कामयाब। जय हिंद।
हम होंगे कामयाब। जय हिंद।